हेई गाईज कैसे आप सब लोग आज मैं आप साथ फाइनली शेयर कर रही हो यह वनीला केक बहुत मुझे कॉमेंट्स प्यार रहे थे कि यह वाली रैसिपी शेयर करो तो सबस्पर लें इंग्डीरिंट्स पर आजाते हैं यहां पर यह है बेकिंग सोडा जो कि है हाफ टी ताकि फ्लेवर क्योंकि हम वनीला केक बना रहे हैं और हमें चाहिए टू एंड हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और यह है हमारे पास फ्रेश क्रीम मलाई जिसे हम बोलते हैं यह है पाउडर शुगर पीस्योई चीनी और साथ में हमारे पास है मैदा तो हमें यह तीनों चीजे धाई-धाई-धाई कप लिया है मैंने तो आप भी सेम कौंड़ी ले सकते हो जो मलाई है उसको मैंने पूरा ऐसे यह निया कि सिरफ मलाई-मलाई है थोड़ा सा दूद भी मिक्स कर देता कि वह बहुत जादा थिक और हेवी ना लगे केक ओके और अगर आपको इसके मलाई वाला नाम नाना हो तो मुझे कॉमें सेक्शन पूछले ना I'll tell you the exceptions अब हम क्या गरेंगे मैंने आपर डाला मैदा ओल्मॉस्ट तीनों की सेम कौंड़ी लिया थाकि आपके लिए बहुत ईजी रहे और यह केक मैंने ट्राइ करा और यह सही बन गया तो yes you can do the same चीनी अ इसको भी करें मिंक्स और फिर स्कॉर दालेंगे मलाई अगर आपको बटर वाला बनाना तो आप वह भी बना सकते हो कोई क्वेरी हो मुझ से कॉमें पोछ लेना तो यहाँ पर मैं टाल रहे हूँ फ्रेश क्रीम इसको करेंगे अब हम मिक्स तो आप चाहो तो इसको मिक्सी में भी मिक्स कर सकते हो बुलकुल अच्छे दो जाएगी यह मैं बड़ा केक बना रहती इसलिए अगर आप इसकी छोटी कॉन्टिटी बनाओगे जैसे की आपको एक कप की बनानी है तो आप उस रसाप से दिवा लेडा और मलाई और और चीनी भी कम हो जाएगी तो अभी इसको मैंने अच्छा से कर दिया है मिक्स और तीनों बाकी इंग्रीडियंट भी डाल दिया है अब हम क्या करेंगे एक केक का टेन लेंगे यह बड़ा बड़ा है तो इसके अदर सबसे पहले थोड़ा सा ओल या ब चुकी हूँ तो आप कल वाली वीडियो में जागे चेक कर सकते हो इससे पिछले वाली या फिर डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूगी लिंक केक मैंने 35 मिनट के लिए बेक करा OTG में 180 डिग्री और 5 मिनट प्री हीट भी करा था आप चाहो तो इसको कूकर में बना सकते हो 40- 45 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे बनाओ और बीच में चाहो तो आप चेक भी कर सकते हो टुथपिक्स है जापका केक हो जाएगा रेडी यह मैंने इसका बटर पेपन निकाल दिया इसको पल्टा के दूसरी प्लेट पे और फिर मैंने एक नया इसको मैंने करना था हाफ क्य तो वह बहुत एजली हाफ कट होगा एकदम बढ़िया से इसके बाद यह रही मारी फ्रॉस्टिंग तो इसको मैंने फ्रॉस्टिंग पहेंगे और फिर उसके बाद हाँ एक वर चीज मुझे बताने थी अगर आपको ऐसे लगे ना कि मैदा वाला नहीं बनाना तो आप तो इसके उपर न थोड़ा सा जब केक का बैटर डाल तो उपर से थोड़ा स्प्रिंकल्स या ड्राइफूर्ट या जो भी आपको डालना तो उपर से थोड़ा बढ़े लगेगा बिना फ्रॉस्टिंग वाला केक अगर आपको बनाना हो तो यह चीज ना करनी हो तो इसली वनीला केक बन जाएगा और उपर से थोड़ा सा आपकर सकते ताकि अच्छा दिखे अगर आपको किसी कलिए बनाना है तो यहां मैंने हाफ केक पे डाल दिया फ्रॉस्टिंग जो की बटर कीम की बनाई थी अगर आपको क्रीम चीज की फ्रॉस्टिंग चाहिए तो उसकी र बाद डालने की अब समझ नहीं रहता है तो कैसे बुल्टाई पर जस्ट इसको मैंने कर दिया फिर उसके बाद केक ओल्मोस होगे रेड़ी बाकी फ्रॉस्टिंग में डालेंगे और जिसने भी कॉमें सेक्श्टिंग मोला था वनीला केक ना दो यहलो वनीला केक आपको मैं बता दी अब बताओ नेक्स्ट क्या बनाया जाए कॉमें सेक्शन में यहां मैं केक के ओपर फ्रोस्टिंग डालने के बाद दाल रही हूँ स्प्रिंकल्स तो आप चाहो तो कुछ और भी राल सकते हो आपके में से ड्राइफुर्ट चॉकोचिप्स वाटेवर कम्लीटी यह चॉइस और आप चाहो तो वालनट केक भी मना सकते हो इसके अंदर अखरोट के पीसे ताल के के बैटर में भी और उपर से भी हावेवर यू लाइक बहुत-बहुत सारे ओप्शन तो यहां पर यह करा और अब वीडियो रही है खतम अगर आपको देखना हो कि ममा के बर्द झाल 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 झाल